क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से। क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।
गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर। गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः।
नमस्कार दर्शकों, मैं पंडित चंदन सांडिल प्रतिदिन की तरह एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी के अपने एवं बेहद ही खास कार्यक्रम kundli darshan में। और आज kundli darshan के इस विशेष राशिफल विशेषांक कार्यक्रम में बात करेंगे 10 सितंबर 2018 के राशि फल के बारे में। जी हाँ, इस कार्यक्रम में जानेंगे कि कैसा गुजरेगा आपका आज का सोमवार का दिन, क्या है ग्रह नक्षत्र और सितारों की चाल, क्या होगा आज के दिन आपके राशि का हाल। लेकिन आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग से। आज विक्रम संवत 2075 भाद्रपद मास शुक्ल पक्ष प्रतिपदा तिथि उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र और साध्य योग लगा हुआ है और आज सोमवार का दिन है। आज के दिन राहु काल सुबह के सात बजकर तीस मिनट से सुबह के नौ बजे तक रहने वाला है और ज्योतिष शास्त्र के अनुसार राहु काल में किसी भी प्रकार के शुभ या नए मांगलिक कार्य को प्रारंभ नहीं करना चाहिए। इससे आपके कार्यों में विघ्न बाधा एवं समस्याएं उत्पन्न होती हैं। आज के दिन जहां साध्य योग और अत्यंत ही पावन संयोग के कारण कुछ राशि वालों के बन सकते हैं कई जरूरी काम, तो वहीं कुछ राशि वालों को अन्य गोचर परिणाम के कारण रहना है सावधान। तो चलिए जानते हैं क्या कहता है आपका आज का राशिफल। शुरुआत करेंगे सबसे पहले मेष राशि से, फिर क्रमशः बारी-बारी से अंतिम राशि मीन राशि वालों तक के राशिफल के बारे में इस कार्यक्रम में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले जिन दर्शकों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर पाए हैं वो वीडियो के नीचे लाल कलर के सब्सक्राइब वाले बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
और फिर बगल में बेल आइकॉन के बटन को भी आप जरूर प्रेस कर दें, जिससे आपको इस चैनल पर अपलोड होने वाली सभी वीडियो की जानकारी नोटिफिकेशन के रूप में प्राप्त हो जाए। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले मेष राशि से। मेष राशि वाले, आज आपका दिन अच्छा रहेगा। अपना लक्ष्य निर्धारित करने के लिए कोई नई योजना बना सकते हैं। घरेलू समस्याओं को शांतिपूर्ण ढंग से सुलझाने में आप सफल हो सकते हैं। इस राशि के जो लोग वर्किंग हैं उन्हें कोई आज अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। साथ ही किसी कार्य में अपनों की मदद भी मिल सकती है। आज के दिन हनुमान मंदिर में जाकर भगवान का दर्शन करें, यह आपके लिए अत्यंत ही उत्तम रहेगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले, आज आपका दिन फेरबदल रह सकता है। कोई सोचा हुआ काम आज पूरा हो जाएगा। इस राशि के छात्रों के लिए आज का दिन करियर में नया बदलाव ला सकता है। इस राशि के जो लोग सोशल नेटवर्किंग साइट से जुड़े हैं उनकी जान पहचान किसी ऐसे व्यक्ति से हो सकती है जो कारोबार में मददगार साबित हो जाएगा। सेहत के लिहाज से आज का दिन आपके लिए उत्तम है। दाम्पत्य जीवन सुखमय रहेगा। इस राशि के व्यापारी वर्गों के लिए भी दिन उत्तम है। आज के दिन उपाय में शिवलिंग पर जल अर्पित करें, यह आपके लिए अत्यंत ही उत्तम रहेगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले, आज आपका दिन बेहतरीन रहेगा। सामाजिक क्षेत्र में आज आपकी सक्रियता बढ़ सकती है। आज किसी काम में सकारात्मक परिणाम मिल सकता है। पुराने दोस्तों से मिलने का योग बन रहा है। परिवार से जुड़ी कोई अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। आज सगे संबंधियों से प्रेम और सम्मान आपको प्राप्त होगा। घर से बाहर निकलते समय माता पिता का आशीर्वाद लेकर जाएं, इससे आपके सभी काम सफल हो जाएंगे। अब आइए बात करते हैं अगली राशि कर्क राशि। कर्क राशि वाले, आज आपका दिन ठीक ठाक रहने वाला है। स्वास्थ्य में कुछ हद तक उतार चढ़ाव हो सकता है। आज सोच और व्यवहार को संतुलित बनाए रखने की जरूरत है। आज किसी पर भी अत्यधिक भरोसा करना आपके लिए ठीक नहीं रहेगा। परिवार में खर्चों की बढ़ोतरी हो सकती है। आज आप कोई बड़ा फैसला लेने से बचेंगे तो यह आपके लिए अच्छा होगा। और इसके साथ ही अपने क्रोध पर नियंत्रण रखें, इससे आपको लाभ होगा। आज के दिन सुबह उठकर सूर्यदेव को प्रणाम करें, इससे आपका दिन कई गुना अच्छा जाएगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि सिंह राशि। सिंह राशि वाले, आज आपका दिन मिला जुला रहेगा। आज आपको कुछ कामों में किसी अनुभवी व्यक्ति की मदद मिल सकती है। आज परिवार के साथ कहीं बाहर घूमने के लिए जा सकते हैं। आज पैसों के लेन देन से दूर रहें और आज समय का सदुपयोग सबसे ज्यादा जरूरी है, इसका आप फायदा जरूर उठाएं, इससे आपको लाभ जरूर मिलेगा।
आज पुरानी बातों पर ध्यान ना दें, यह आपके लिए अच्छा रहेगा। आज के दिन शिवलिंग पर नारियल अर्पित करें, इससे आपके पारिवारिक रिश्ते तो मधुर और मजबूत होंगे ही, प्रोफेशनल लाइफ में भी आपको उन्नति और तरक्की प्राप्त होगी। अब आइए बात करते हैं अगली राशि कन्या राशि। कन्या राशि वाले, आज आपका दिन शानदार रहेगा। आर्थिक पक्ष पहले से बेहतर रहेगा। इस राशि के छात्रों का पढ़ाई में मन लगेगा। कैरियर में आगे बढ़ने के नए अवसर भी सामने आएंगे। संतान पक्ष की ओर से कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। आपको पैसे कमाने के कई अच्छे मौके मिल सकते हैं। आज आपको अपने काम के लिए कुछ नए आइडिया मिल सकते हैं। आज के दिन भगवान शिव की पूजा करें और कपूर की आरती उनके सामने करें, जिससे आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर गुजरे। अब आइए बात करते हैं अगली राशि तुला राशि। तुला राशि वाले, आज का दिन आपके लिए पहले की अपेक्षा अच्छा रहेगा। ऑफिस के कामों में आज आप कुछ अत्यधिक सक्रिय रहेंगे। सोसाइटी में किसी मुद्दे को लेकर आप अपनी बात दूसरों के सामने रख सकते हैं, जिसका प्रभाव कुछ लोगों पर साफ-साफ देखने को नजर आएगा। आर्थिक पक्ष सामान्य रहेगा। पैसों के लेन देन में सावधानी बरतें। आज के दिन बहते हुए जल में तिल प्रवाहित करें, इससे परिस्थितियां आपके अनुकूल बनेगी। अब आइए बात करते हैं अगली राशि वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले, आज आपका दिन उत्तम रहेगा। आज पारिवारिक मतभेद खत्म हो सकते हैं, जिससे रिश्तों की नई सिरे से शुरुआत करने में आपको मदद मिलेगी। आर्थिक स्थिति में काफी सुधार आएगा। आज थोड़ी सी मेहनत करके उद्देश्यों को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। व्यावसायिक कार्यों के लिहाज से आज का दिन बेहतर है। आज हर काम को धैर्य और समझदारी से पूरा करने की कोशिश करें, इससे आपको बेहतर परिणाम नजर आएंगे। आज के दिन सुबह उठकर धरती माता को पांव, धरती माता पर पांव रखने से पहले प्रणाम करें, इससे आपका दिन शुभ जाएगा। अब चलिए बात करते हैं अगली राशि धनु राशि। धनु राशि वाले, आज आपका दिन खुशियों से भरा रहेगा। अचानक नए स्रोतों से रुका हुआ धन लाभ आपको हो सकता है। इसके साथ ही आज आपकी आर्थिक स्थिति संतुलित रहेगी। ऑफिस में सभी के साथ तालमेल बना रहेगा। आज शाम तक आप किसी समारोह में भी जा सकते हैं। किसी पुराने मित्र से मिलकर आपका मन प्रसन्न हो जाएगा। प्रेमी जोड़े के लिए भी आज का दिन बेहतर है। अपने से बड़े लोगों का आशीर्वाद लें, आपके सभी काम बनते हुए नजर आएंगे। चलिए अब बात करते हैं मकर राशि के बारे में। मकर राशि वाले, आज आपका दिन सामान्य रहेगा। पारिवारिक मामलों को लेकर थोड़ी बहुत भागदौड़ करनी पड़ सकती है। ऑफिस में कोई बड़ी डील हाथ लग सकती है। आज किसी बात को लेकर बड़े भाई बहन से थोड़ी बहुत अनबन हो सकती है। आज थकान और तनाव आप महसूस कर सकते हैं। बच्चों के साथ अच्छा समय बीतेगा। शाम को पार्क में जाने का प्लान भी बना सकते हैं। आज के दिन माता लक्ष्मी जी के सामने घी का दीपक जलाएं, इससे आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले, आज आपका मन प्रसन्न रहेगा। घर में किसी धार्मिक समारोह का आयोजन कर सकते हैं, जिससे घर में सुख सौभाग्य बना रहेगा। इस राशि के पर्यटन से जुड़े लोगों को धन लाभ हो सकता है। आज आपको किस्मत का भरपूर साथ मिलेगा। आज दूसरे लोग आपके कामकाज से प्रभावित होंगे। आज के दिन जरूरतमंद को कुछ न कुछ दान करें, इससे आपके धन में बढ़ोतरी होगी। अब आइए बात करते हैं अंतिम राशि मीन राशि। मीन राशि वाले, आज आपका दिन अनुकूल रहेगा। आज किसी काम से आपको फायदा हो सकता है। आज आप किसी निजी काम में भाई बहन का सहयोग मांगने के लिए जाते हैं तो उनका सहयोग आपको प्राप्त होगा। विवाहित लोग किसी अच्छी जगह पर घूमने के लिए या पिकनिक मनाने के लिए जा सकते हैं। जीवन साथी की तरफ से कोई खूबसूरत तोहफा भी मिल सकता है, जिससे आपके रिश्तों में मिठास बनी रहेगी। आज के दिन भगवान श्री गणेश जी को लड्डू का भोग लगाएं, जिससे समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। तो दर्शकों, आपने देखा क्या कहता है आपका आज का राशिफल। इसी तरीके से ज्योतिष और धर्म से जुड़े अनेक महत्वपूर्ण रहस्यपूर्ण बातों की जानकारी प्राप्त करने के लिए जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना न भूलें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें। फिर मिलेंगे अगले कार्यक्रम में, तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी, राधे राधे।
क्या कहती है आपकी राशि, जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।